Hello everyone, Vigyan Express में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत। और हम फिर हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ में। और आज का वीडियो शुरू करें उससे पहले कुछ चंद खूबसूरत पंक्तियां आप लोगों के लिए लिखी हुई है। Every moment is a fresh beginning. बच्चों ये नहीं सोचना है कि वक्त निकल गया है अब हम करें नहीं करें कब करें। हर एक क्षण एक नई शुरुआत हो सकती है। मेरी बात याद रखना, हर एक क्षण एक नई शुरुआत हो सकती है। शुरुआत करने के लिए कोई उम्र नहीं होती, कोई चीज़ नहीं होती है जो कि आप नहीं कर पाएँ। हर एक चीज़ संभव है और कभी भी संभव है। So every moment is a fresh beginning, ये बात ध्यान रखना। इन्हीं पंक्तियों के साथ में एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आज, जो कई लोगों को शायद मालूम नहीं होगा। कुछ चीज़ें आपको मालूम होगी, कुछ चीज़ें नहीं मालूम होगी। Largest एंड Longest Animals, मतलब आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले विज्ञान से संबंधित सबसे बड़े और लंबे जंतु, सबसे बड़े और लंबे जंतु जो हैं वो कौन-कौन से हैं, उनको आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है Tallest animal. Tallest animal सबसे लंबा जंतु है ना, सबसे लंबा Tallest animal. ये देख रहे हो आप, ये लंबी गर्दन का मालिक, राइट। आपको एक ही मालूम है कौन है, जिराफ, ठीक है ना। कौन है? जिराफ। जिराफ हाथी से भी ऊंचा होता है, मालूम है ये। ऊंचाई के अंदर, ऊंचाई के अंदर यदि ये खड़ा रहे तो हाथी से भी ऊंचा जीव है। तो इसकी लंबी गर्दन है, लंबी गर्दन, एक तो इसकी जो ग्रासनाल होती है वो बहुत लंबी होती है, यानी कि इसोफेगस बहुत लंबा होता है, और नेक जो होती है वो तो इसकी लंबी होती है। Tallest animal जिराफ, आपको याद हो तो इसी के ऊपर, अ, लेमार्क ने वो बताया था थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर, जो चीज़ काम में आ जाती है, है ना, वो चीज़ लंबी हो जाती है, और जो चीज़ काम में नहीं आती वो विलुप्त हो जाती है। आर यू रिमेम्बरिंग और नॉट कि वो जिराफ की जो लॉन्ग नेक है उसका कारण उसने बताया था अलग ही, लेकिन वो बात अलग है कि अब हम लोग उसको नहीं मानते लेमार्किज्म को। तो Tallest animal जो है, सबसे लंबा जंतु कौन सा है? जिराफ है। सबसे लंबा जंतु जिराफ है। क्लियर है? नाउ Largest land animal, सबसे बड़ा स्थलीय जंतु, सबसे बड़ा स्थलीय जंतु कौन है भाई? हाथी महाराज, एलिफेंट। लेकिन इंडियन एलिफेंट नहीं, इंडियन एलिफेंट थोड़ा सा साइज में छोटा है। ये कौन सा? लॉक्सोडोंटा, लॉक्सोडोंटा, ठीक है, लॉक्सोडोंटा। और लॉक्सोडोंटा कौन होता है भाई? अफ्रीकन एलिफेंट, अफ्रीकन एलिफेंट बहुत जायंट दिखता है, अफ्रीकन एलिफेंट, अफ्री अफ्रीकी हाथी, अफ्रीकी हाथी, लॉक्सोडोंटा बोलते हैं इसको, Largest land animal, ठीक है। Largest aquatic animal, बहुत बड़ा जीव, ये देख रहे हो, Largest aquatic animal, सबसे बड़ा जलीय जंतु, या यूं कह सकते हैं पृथ्वी के ऊपर सबसे बड़ा जंतु, या यूं कह दीजिए पृथ्वी के ऊपर सबसे बड़ा स्तनधारी, सबसे बड़ा मैमल, सबसे बड़ा animal, biggest animal, biggest aquatic animal, ठीक है ना, बिगेस्ट मैमल, कुछ भी कह दो। तो Largest aquatic मैमल जो है वो कौन है? तो आपने सुना होगा ब्लू व्हेल, ठीक है ना, ब्लू व्हेल, ठीक है, ब्लू व्हेल। और उसका नाम क्या है मालूम है? Zoological name Balaenoptera, Balaenoptera musculus, Balaenoptera musculus, blue whale, ठीक है, बहुत बहुत लंबी चौड़ी, ठीक है। Largest aquatic animal, सबसे बड़ा जलीय जंतु जो है वो कौन है? ब्लू व्हेल है, बेलिनोप्टेरा मस्कुलस इसका जूलॉजिकल नाम है। क्लियर है बच्चों? Largest Ape, सबसे बड़ा कपी, सबसे बड़ा कपी देखते ही मालूम पड़ गया होगा, Largest कपी, ठीक है ना। काफी समझदार भी होते हैं ये लोग, कई सारे जू वगैरह के अंदर आजकल तो रख भी रखा है विदेशों के अंदर। कौन से हैं? गोरिल्ला, ठीक है, कौन सा है भाई? Gorilla. Largest ape, largest ape, सबसे बड़ा यदि कोई कपी है तो वो कौन है? गोरिल्ला है, ठीक है, गोरिल्ला याद रखना। Largest bird कौन सी है भाई? पहचानिए कौन सी है Largest bird. कभी किसी ने सर्कस वगैरह के अंदर देखी हो, राइट, तो वो कौन है भाई? ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच यानी कि शतुरमुर्ग, शतुरमुर्ग। और वो भी कौन सा? स्ट्रुचियो, स्ट्रुचियो क्या कहते हैं इसको? स्ट्रुचियो। सबसे बड़ा पक्षी, सबसे बड़ा पक्षी तो यही है, और इसका एग भी बहुत बड़ा है ना, इसको Largest सेल माना गया है, इसकी एग को, ऑस्ट्रिच एग को Largest सेल माना गया है। तो Largest bird, सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच है, यानी कि शतुरमुर्ग है, उसको अपने क्या बोलते हैं बेटा? स्ट्रुचियो के नाम से जानते हैं, we call it a struthio. Largest snake कौन सा है? Largest snake तो वो कौन सा है? पाइथन, राइट। कौन सा भाई Largest snake जो है वो कौन सा है? Python. Is it clear? Python, ठीक है। Largest snake, सबसे बड़ा जो सर्प है वो पाइथन है, ठीक है ना, पाइथन। सो ये भी अपने याद रखना कि पाइथन सबसे बड़ा सांप है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये पाइथन भी कौन सा? Reticulatus, reticulatus, python reticulatus, python reticulatus सबसे बड़ा सर्प। Largest Frog, ये वाला देखिए, इसकी पश्च टांगे कितनी लंबी है, सामान्य मेंढक से बिल्कुल बहुत बड़ा होता है ये वाला। और इस Largest Frog का सबसे बड़ा मेंढक यदि कोई है तो वो कौन सा है? राना गोलियत, राना गोलियत सबसे बड़ा मेंढक। ये देखिए इसके पश्चपाद बहुत बड़े हैं। तो ये कौन सा है? सबसे बड़ा जो मेंढक होता है वो कौन सा है? Rana goliath, largest frog. Largest living reptile, large सबसे बड़ा जीवित सरीसृप कौन है? सबसे बड़ा जीवित सरीसृप तो वो है क्रोकोडेलिया, क्रोकोडेलिया पोरोसस, राइट। कौन सा है भाई? क्रोकोडेलिया पोरोसस। क्रोकोडेलिया सबसे बड़ा जीवित सरीसृप कौन सा है? Crocodilia porosus. Crocodilia porosus largest living reptile है, Crocodilia porosus. Next, largest living lizard, largest living lizard, ये देख रहे हो, Largest लिविंग लिजार्ड, ये वाली Largest लिविंग लिजार्ड लगभग 10 फीट के करीब होती है, ये 10 फीट के करीब लंबी सी होती है, 10 फीट के करीब होती है। और सबसे बड़ी जीवित छिपकली जो है उसका नाम है वेरेनस, वेरेनस कोमोडेंसिस, कोमोडेंसिस, वेरेनस कोमोडेंसिस के नाम से इसको जानते हैं। क्या कहते हैं? वेरेनस कोमोडेंसिस 10 फीट के करीब लंबी होती है। इसको Largest लिविंग लिजार्ड, सबसे बड़ी जीवित छिपकली माना गया है। Largest विनोमस स्नेक, सबसे बड़ा जहरीला सर्प, राइट, तो वो कौन सा है? ऑफियोफेगस, राइट, क्या कहा मैंने? ओफियोफेगस हन्हा, ओफियोफेगस हन्हा, ठीक है ना। ये किंग कोबरा वगैरह जो होता है जिसको कहते हैं king cobra, king cobra, Ophiophagus hannah, right, क्या कहते हैं? ओफियोफेगस हन्हा सबसे बड़ा क्या है ये? विनोमस स्नेक है, पॉइजनस स्नेक है, जहरीला स्नेक है, ओफियोफेगस हन्हा। याद रखोगे कौन सा भाई? ओफियोफेगस हन्हा, किंग कोबरा बहुत डेडली पॉइजनस होता है, काट ले तो फिर गया इंसान काम से, है ना, और वक्त के ऊपर यदि डॉक्टर के पास में नहीं पहुंचे तो मर जाएगा व्यक्ति। Largest फ्लाइंग बर्ड, ठीक है, वो कौन सा है? डायोमीडिया, डायोमीडिया एक्सेल्सस, डायोमीडिया एक्सेल्सस, ठीक है ना, राइट, डायोमीडिया एक्सेल्सस सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी, सबसे बड़ा उड़ने वाला जो पक्षी है वो कौन सा है? राइट, वो ये है, ठीक है। तो आप ये एक्सेलेंस, ठीक है, डायोमीडिया एक्सेलेंस, इसको अपने एल्बेस्ट्रोस भी कहते हैं, एल्बेस्ट्रोस, एल्बेट्रोस। इसके विंग देख रहे हो ये वाले, राइट, ये जो विंग है वो बहुत बहुत ज़्यादा क्या है, डेवलप्ड है, काफ़ी खूबसूरत पक्षी है, राइट। और विंग्स आप देख सकते हो कि कितना फैलाव है विंग्स का, ठीक है, क्या कहते हैं इसको? एल्बेस्ट्रोस। Largest फ्लाइंग बर्ड, सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी। मैंने सबसे बड़ा पक्षी नहीं कहा, सबसे बड़ा पक्षी जो स्थलीय था वो तो कौन था? ऑस्ट्रिच था। ये कौन सा है? सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी, जिसका कि नाम क्या है? डायोमीडिया एक्सेलेंस है, एल्बेट्रॉस भी कहते हैं इसको। तो दोस्तों ये था आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो जो Largest Animals और Longest Animals या Tallest Animals थे उनके ऊपर ये वीडियो बेस्ड था। हम लोग आप लोगों के लिए इसी तरीके के बहुत सारे वीडियोस आने वाले दिनों में और भी लेने वाले, आ, लेकर आने वाले हैं। देखते रहिए आप लोग Vigyan Express में। आज के लिए इतना ही।